Shiv Kumar VermaTraders channel पर आप सभी दर्शकों का स्वागत है। चाहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन जरूर दबाइएगा। Please consult your financial advisor before investing in trading. Channel का फाइव बाय फाइव रूल आपकी वेल्थ को प्रोटेक्ट करने के काम आएगा। अगर हमारे साथ ट्रेडिंग करनी है तो आप हमारे यूट्यूब के पेड मेंबर बन सकते हैं। आपको सारी ट्रेड हम अपनी शेयर करते हैं 299 के पैकेज पर। बात करेंगे Yes Bank के बारे में। साथ साथ में अच्छी खबर आई है Q2 के रेफरेंस में महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस, तो उसके बारे में भी बात की जाएगी इस वीडियो में। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। देखिए, Yes Bank का एक्सपेक्टेशन है कि यहां पर आगे आने वाले समय में 13% के रेट से लोन बढ़ेगा। पहले टाइम पर 13% तक बढ़ रहा था, अब ये इंक्रीज कर दिया है इन्होंने प्रोजेक्शन 15%। और एज पर आरबीएल बैंक वो कह रहे हैं 15% तो लोअर एंड है, हो सकता है 20% तक की लोन ग्रोथ बढ़े, जो कि एक बहुत अच्छी बात मानी जाएगी। As per Yes Bank chairman, उन्होंने कहा है कि they expect the cost of deposit to go up but there will not be any impact on the margin on the loan rate. तो ये एक अच्छी खबर मानी जाएगी। कैसे उसको मेंटेन कर सकते हैं आप देखिए, यहां पर जब कस्टमर को लोन देते हैं तो डिपॉजिट की कॉस्ट बढ़ेगी, सीधी बात है। अगर आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है तो उनको अपना डिपॉजिट रेट भी बढ़ना पड़-, बढ़ाना पड़ेगा। तो जनरल पब्लिक के लिए 6.7% और सीनियर सिटीजन के लिए 7.5% का इन्होंने इंटरेस्ट रेट बनाया हुआ है फिक्स्ड डिपॉजिट के रेफरेंस में, जो कि 36 मंथ से 120 मंथ तक की मैच्योरिटी है, यानी कि 3 साल से आपको 5 साल बियॉन्ड तक आप इसमें अपना कर सकते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट। तो वाई इट इज इंपॉर्टेंट, इस बात को समझिएगा। जब डिपॉजिट पर आरबीआई सेंट्रल बैंक रेट बढ़ा रहा है तो यही रेट इनको अपने पास करने पड़ेंगे जो डिपॉजिट्स हैं for their bank customers. Customer बहुत इंपॉर्टेंट है, कस्टमर को नाराज नहीं कर सकते। अगर रेट नहीं बढ़ाएंगे तो दूसरी कंपनीज इनको अपने पास ले जाएंगे, तो ये नहीं चाहते कि इनके लॉयल कस्टमर इनको छोड़कर कहीं जाए। तो अगर कस्टमर के पास पैसा है तो वो फिक्स्ड डिपॉजिट करना चाहता है और बैंक्स के पास ही वो लेके आएगा। इसके चलते हुए इनके जो पुराने एनपीए एसेट्स हैं वो भी यहां पर इंप्रूव हो रहे हैं। 48,000 करोड़ रुपया जो इनके स्ट्रेस एसेट लोन है जेसी फ्लावर को पे करेंगे, और ये इनकी 20% की पार्टनरशिप है, दूसरी कंपनीज के भी बैड लोन लेंगे। प्रोविजन में इन्होंने इंक्रीमेंट किया जिसकी वजह से एक डिप आया है, और हम कंटिन्यूसली बोल रहे हैं Yes Bank is on upward trajectory. बहुत बढ़िया ग्रोथ रेट है, धीरे धीरे बढ़ेगा, एकदम नहीं बढ़ेगा। जो भी गिरावट मिले आपको इसमें खरीदना चाहिए। इसका प्रॉफिट गिरा था करीब तीन बत्तीस परसेंट के आसपास प्रोविजन की वजह से। प्रशांत कुमार जी ने बहुत अच्छा काम किया उनके अकॉर्डिंगली ग्रॉस एनपीए 2% तक और नेट एनपीए 1% तक आने की उम्मीद है। एनआईआई की जो ग्रोथ डिस्ट्रीब्यूशन है that they are expecting to continue. Growth driver जो रहेगा इनका एसएमई लोन ग्रोथ के रेफरेंस में रहेगा और साथ साथ में retail portfolio. Net interest margin भी कह रहे हैं कोई इंपैक्ट नहीं होगा इंटरेस्ट बढ़ने से। हाँ, ये हो सकता है डिमांड थोड़ी कम हो जाए पर मार्जिन में कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अगर लोन प्रोजेक्शन देखी जाए 13% बढ़ से बढ़कर 15 से 20% जाने की उम्मीद है। टेक्नोलॉजी इनिशिएटिव ले रहे हैं जिससे बिजनेस ग्रोथ कराएंगे।
लोन ग्रोथ जैसे पहले बताया 12 परसेंट से 15 परसेंट तक बढ़ना, 3 परसेंट का इंक्रीमेंट है। हर कस्टमर को अलग अलग प्रोडक्ट ऑफर करेंगे, home loan, car loan, business loan, personal loan, जो चाहिए सब लोन देंगे। और यहां पर अगर टेक्निकल व्यू देखें तो आज काफी अच्छा बाउंस बैक दिखाया है Yes Bank ने। देखिए मॉर्निंग से ही एक धुआंधार बारी पारी खेलने की कोशिश करते हैं, जैसे विराट कोहली जी ने अपना फिर से अपना चौके छक्के का संयोग शुरू कर दिया, हाईएस्ट रिकॉर्ड बना दिया है इन्होंने यहां पर। वही केस आज यहां पर Yes Bank ने भी दिखाया। 3.8% के आसपास मार्केट चढ़कर बंद हुआ है, जहां सेंसेक्स नेगेटिव बंद हुआ था। तो ये बहुत जल्द अब हमारे हिसाब से फिफ्टी मूविंग एवरेज के ऊपर जाएगा और फिर इसका सबसे पहला टारगेट जो हमारे हिसाब से अब बन रहा है वो बाईस रुपए के आसपास है। तो ये बहुत जल्द अपने बाईस रुपए के टारगेट की तरफ को अग्रिम हो रहा है। अगर आप देखें क्यों हम कह रहे हैं फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक बनता जा रहा है, देखिए 200 डे मूविंग एवरेज की डायरेक्शन ऊपर को चलती जा रही है, ये चौदह रुपए के ऊपर पहुंच गया है। तो अब म्यूचुअल फंड इसको चौदह रुपए के ज्यादा नीचे नहीं आने देंगे, जब भी डिप मिले तो इसको आपको खरीदना चाहिए। अगर हम आज का वॉल्यूम की बात करें तो एक सौ चौंतीस, एक सौ अड़तीस मिलियन शेयर है एक्सचेंज में, जो कि कल के मुकाबले ऑलमोस्ट डबल है। सुपर ट्रेंड करेक्शन सोलह रुपए सत्तर पैसे, ये बहुत जल्दी इसके लिए बाय सिग्नल जनरेट होगा। आरएसआई 54 न्यूट्रल जोन है विद अ पॉजिटिव बायस, तो ये क्लियर इंडिकेट करता है यहां पर बाय सिग्नल इमर्ज हो रहा है। मैकडी ने भी आज इसका पॉजिटिव ट्रेंड दिखाकर बाय सिग्नल इनिशिएट कर दिया। दो पैरामीटर बाय आ चुका है। बुलिंजर बैंड के बेसिस पर इसने मिड लेवल को क्रॉस कर दिया है, बैंडविड्थ पूरी फ्लैट हो चुकी है, यहां पर बैंडविड्थ देखें तो सात के आसपास है। ये अब सोलह रुपए तोड़कर हमारे हिसाब से बहुत जल्द अट्ठारह रुपए की तरफ को नॉन स्टॉप जाने की कोशिश कर सकता है शॉर्ट टर्म में। और साथ साथ में वोर्टेक्स इंडिकेटर देखें तो वोर्टेक्स इंडिकेटर भी अभी परफेक्ट न्यूट्रल जोन में है, यहां से शायद ये बहुत जल्दी बाउंस बैक दिखाने की कोशिश करेगा। तो Yes Bank ने अच्छा मोमेंटम रखा है। दूसरा स्टॉक हमने बात करने की बात की थी महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस। इस स्टॉक ने काफी अच्छा मोमेंटम दिखाया है अपना, दस परसेंट के आसपास आज ग्रोथ दिखाई है। हालांकि इनके इफेक्टिवली अगर हम बात करें रिजल्ट इतने अच्छे नहीं है, प्रॉफिटेबिलिटी देखी जाए 55% कम हो गई है, 4,400 करोड़ रुपए के, सॉरी 448 करोड़ के आसपास इनका प्रॉफिट है तीन महीने का, जो कि कंपेयर टू 1,000 करोड़ एक साल पहले के थे। तो उससे गिरावट आना अच्छी बात नहीं है, बट ओवरऑल इन्होंने कहा है कि आगे का फ्यूचर बिजनेस अच्छा लगा है। इनका एडवांटेज क्या है, ट्रक जो बिजनेस है इनका खेती में बहुत पॉजिटिव है इनकी तरफ से और वो कंटिन्यू रहेगा मोमेंटम। अब यहां पर प्रोविजन की वजह से इन्होंने ज्यादा रखा है। Company has maintain a leadership position in tractor and Mahindra UV finance, Mahindra के साथ उनकी टाई भी है, तो यहां पर जैसे जैसे कार बिजनेस बढ़ेगा महिंद्रा का, वैसे वैसे इनका भी स्ट्रेटेजिक इनिशिएटिव के थ्रू लोन बढ़ेंगे। तो ये बहुत अच्छी क्रेडिट ट्रांसफॉर्मेशन है इनकी कंपनी के रेफरेंस में और अपना एनबीएफसी सेक्टर में एक दिग्गज स्टॉक है। आइए जरा चलकर इसका टेक्निकल व्यू भी देखते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस के लिए क्या हो रहा है यहां पर। तो M&M अगर फाइनेंस की बात करें तो आज करीब करीब बारह परसेंट, ग्यारह परसेंट के आसपास इंक्रीमेंट आया है। मॉर्निंग से ही गैप के साथ खुला पॉजिटिव और देखिए एक सौ पचानवे से बढ़कर सीधा 219, 220 तक का हाई बनाया और एक बड़ी ग्रीन कैंडल बनी है गैप के साथ में, जो कि एक बुलिश ट्रेंड दिखाता है। अगर इसका 15 मूविंग एवरेज देखें तो दोनों 15 मूविंग एवरेज 200 मूविंग एवरेज को क्रॉस करके ऊपर चला गया है। यही हम बात कर रहे हैं, फंडामेंटल स्टॉक जो होते हैं उनका 50 डे मूविंग एवरेज और 200 मूविंग एवरेज के ऊपर आपको यहाँ मिले। कितना अच्छा मोमेंटम था इसका, 200 मूविंग एवरेज के आसपास मिला 180 और यहाँ पर अभी 220 के आसपास आ चुका है। 40 पॉइंट का आपको नेट प्रॉफिट मिल रहा है इस स्टॉक में, अगर आपने सिर्फ एक पैरामीटर को फॉलो किया था जो 200 डे मूविंग एवरेज। आज का वॉल्यूम भी काफी अच्छा, 45 मिलियन शेयर एंड एक्सचेंज गैप के साथ नया हाई बनाया है, जो कि इसके लिए एक पॉजिटिव ब्रेकआउट की तरह से कारोबार कर रहा है। अगर सुपर ट्रेंड को देखें, सुपर ट्रेंड ने आज बाई सिग्नल इमर्ज कर दिया है, आरएसआई 60 जो कि पॉजिटिव टेरिटरी में काम कर रहा है। मैकडी से भी इसने बाई सिग्नल इमर्ज किया है यहाँ पर, जो कि बहुत पॉजिटिव रहेगा दोनों पैरामीटर पर। और अगर बुलिंजर बैंड को फॉलो करते हैं तो बैंड की बैंडविड्थ बहुत कम हो गई थी, अब यहाँ से बैंड के ऊपर इस समय आया तो ऊपर जाना शुरुआत करेगा, काफी अच्छा मोमेंटम चल रहा है। वोर्टेक्स इंडिकेटर को देखें तो ये अभी यहाँ पर परफेक्ट न्यूट्रल जोन है, तो ये भी यहाँ से अप ट्रेंड की कोशिश कर सकता है। अगर हमारे साथ ट्रेनिंग करनी है मेल ड्रॉप करिए। जय हिंद।